Hello everyone, Ancient History की लेक्चर सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए आज हम देखेंगे HARSHVARDHAN के रूल के बारे में। इसको शुरू करने से पहले एक बार जान लेते हैं कि आखिरकार जो ये गुप्ता पीरियड था कब ख़त्म हुआ था। तो गुप्ता पीरियड के बाद ही जो है HARSHVARDHAN का काल आया था। तो सिक्स्थ सेंचुरी के जो मिड टाइम था 550 एडी में जो है गुप्ता वंश ख़त्म हो गया था। और जो भी गुप्ता वंश के अंदर जो फ्यूडल यानी कि जो सामंत थे उन्होंने अब क्या किया, अपने आप को आज़ादी दे दी। तो उन्होंने अपने अलग-अलग जो है किंगडम स्थापित कर लिए। तो उसी में से एक फ्यूडल लॉर्ड्स थे Pushyabhuti family. तो Pushyabhuti family जो थी ये कहाँ पर थी? थानेश्वर जो कि कुरुक्षेत्र के पास है हरियाणा में, और इसका जो एरिया है मोस्टली जो आज का हरियाणा और पंजाब है, यहाँ पर जो है इसने Pushyabhuti family ने जो है रूल करना शुरू कर दिया। और जो सबसे इनके जो फर्स्ट जो रूलर थे वो थे Prabhakarvardhan, जो कि फादर हैं HARSHVARDHAN के। तो ये आपको याद रखना है। और साथ ही सबसे इम्पोर्टेंट किंग इस डायनास्टी के वो हैं HARSHVARDHAN. उन्होंने रूल किया 606 एडी से लेके 647 एडी तक। और इनके टाइम पे जो होल पूरा जो नॉर्थ इंडिया था इन्होंने जो है ऑलमोस्ट कैप्चर कर लिया था। तो जो इनकी बाउंड्री थी वो साउथ में क्या थी, नर्मदा रिवर थी, ईस्ट में जो था बंगाल था और वेस्ट में जो है गुजरात था। तो इनका इतना बड़ा एम्पायर नॉर्थ में हो गया था। HARSHVARDHAN जो थे 16 साल की उम्र में ही क्या थे, राजा बन गए थे, क्योंकि उनके पिता की जो है डेथ हो गई थी। और HARSHVARDHAN ने क्या किया, जो थानेश्वर था वहाँ से जो कैपिटल है वो शिफ्ट कर दी कन्नौज में। कन्नौज में कैपिटल शिफ्ट करने के कई कारण थे। पहली बात तो ये गंगा किनारे था, इसकी वजह से क्या है इनको जो ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प मिलती थी, तो एक रीज़न तो ये था। और साथ ही इनका जो ये वेस्टर्न जो एरिया था वेस्ट साइड में जहाँ इनकी टेरिटरी थी, इसको कंट्रोल करना यहाँ से काफ़ी ईजी हो गया था। और कन्नौज अब आगे आने वाले जो 500 साल हैं, जो ये हिस्ट्री के 500 ईयर्स आफ्टर HARSHVARDHAN जो ये थे, इसमें क्या है कन्नौज अब एक क्या है बहुत इंपॉर्टेंट सिटी बन गई। तो नियर अबाउट 600 से लेके 1200 एडी तक जो है कन्नौज की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ गई थी। और HARSHVARDHAN जो थे ये लास्ट ग्रेट हिंदू रूलर थे। इन्हें जो है लॉर्ड ऑफ नॉर्थ भी बोला जाता है, Uttarapatheshvara भी बोला जाता है। और एक बात और याद रखनी है कि जब ये HARSHVARDHAN नॉर्थ में रूल कर रहे थे तो जो साउथ नर्मदा के नीचे वाला जो एरिया था वहाँ पर कौन थे, चालुक्य थे। और चालुक्य क्या थे, हर्ष के जो थे सबसे बड़े दुश्मन थे। तो चालुक्य के बारे में बात करूँ तो इनकी जो कैपिटल थी वो है, वो थी बदामी, जिसे वतापी भी बोलते हैं। तो ये जो कर्नाटका वाला एरिया है आज का, वहाँ पर बदामी थी। और इनके जो सबसे इम्पोर्टेंट जो रूलर जो कि दुश्मन थे HARSHVARDHAN के, वो थे पुलाकेशिन टू। तो इन दोनों के बीच में जो है बैटल हुई, बैटल ऑफ नर्मदा रिवर।
हर्ष को हराने के बाद जो है पुलाकेशिन टू ने क्या किया, Aihole inscription लिखवाया। तो Aihole inscription इंपॉर्टेंट है, इसमें उन्होंने लिखवाया कि हर्ष जो थे वो दक्षिण में आए और अपना हर्ष खो बैठे, क्योंकि वो क्या है लड़ाई में हार गए थे। तो उन्होंने इस तरीके से इस लाइन को जो है Aihole inscription में लिखाया हुआ है, तो याद रखना है। हर्ष जो थे अपनी जो शुरुआती जो उनका जीवन था उसमें क्या थे, वो शिव जी के भक्त थे, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने क्या है अपनी जो लेटर लाइफ है उसमें जो है महायान बुद्धिज़्म को जो है अपना लिया था और वो बुद्धिज़्म में कन्वर्ट भी हो गए थे। इसका सबसे बड़ा रीज़न बोला जाता है चाइनीज़ ट्रैवलर थे एक Hieun Tsang, उनके इन्फ्लुएंस में आके इन्होंने जो है महायान बुद्धिज़्म को अपनाया था। और इस टाइम पे जो है उन्होंने बहुत से स्तूप और जो मोनेस्ट्री बनाए थे। और साथ ही आपको जो याद रखना है वो ये है हर्ष के बारे में कि जो हर्ष हैं ये हर पाँच साल में क्या है एक असेंबली करते थे, जहाँ पर ये सभी धर्मों के लोगों को बुलाते थे और वहाँ पर जो है रिलीजियस डिस्कशन की जाती थी। तो इसकी दो असेंबलीज़ हैं वो इम्पोर्टेंट है, पहली है कन्नौज और दूसरी है प्रयाग यानी कि इलाहाबाद वाली असेंबली। तो जो कन्नौज वाली जो असेंबली है वहाँ पर क्या है जो महायान बुद्धिज़्म है उसको जो है सबसे बेस्ट बताने की कोशिश की गई, जो लेकिन जो बाकी धर्मों के जो लोग थे वहाँ पर जो है इनके अगेंस्ट हो गए थे और काफ़ी उस असेंबली में जो है हंगामा हुआ था। और इसी असेंबली में जो है Hieun Tsang को जो है सम्मानित किया गया था हर्ष के द्वारा। बात करूँ Prayag Assembly की, तो इस असेंबली को इसलिए जा, जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर जो है HARSHVARDHAN ने इतनी ज़्यादा चैरिटी की, इतनी ज़्यादा चैरिटी की कि उन्होंने अपने जो कपड़े हैं, अपने ज्वेल्स हैं और जो सब कुछ जो बॉडी में जो उन्होंने पहने थे गहने, वो जो है मॉन्क्स को जो है डोनेट कर दिए थे। तो HARSHVARDHAN जो थे बहुत ज़्यादा चैरिटी करते थे। तो इसी की वजह से क्या है धीरे धीरे जो है इनका जो राजकोष था वो ख़त्म होना शुरू हो गया और धीरे धीरे इसी वजह से जो है इनका जो ये एम्पायर है ये भी डिक्लाइन होना शुरू हो गया था। बात करूँ इनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, तो जो इनकी एडमिनिस्ट्रेशन थी वो गुप्ता के जैसी ही थी, क्योंकि ये सामंत थे गुप्ता वंश के। और यहाँ पर जो था जो लैंड टैक्स था वो था वन सिक्स, तो वन सिक्स जो भी लैंड में प्रोड्यूस होगा वो क्या है एज अ लैंड टैक्स देना पड़ेगा। और इस टाइम पे जो ये पनिशमेंट वगैरह थी ये काफ़ी क्रूअल हो गई थी, जैसे कि मौर्य काल में थी। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि जो मौर्य काल की जो एडमिनिस्ट्रेशन थी वो काफ़ी क्रूअल थी। उसके बाद जो गुप्ता की थी वो थोड़ी सी लिबरल बिनोवलेंट थी। और अब जब HARSHVARDHAN का काल आया तो फिर से जो है पनिशमेंट वगैरह एडमिनिस्ट्रेशन काफ़ी सख्त हो गई थी। और एक बात और याद रखनी है, जो HARSHVARDHAN थे इनके काल में क्या है जो ये पब्लिक रिकॉर्ड्स जो भी कुछ भी अच्छा बुरा हो रहा है उसको जो है लिखा जाने लगा और उसको एज अ रिकॉर्ड सेव करके रखा जाने लगा। तो इस इन पब्लिक रिकॉर्ड्स को बोलते हैं Nilopitu. ये इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है।
बात करूँ इनकी इकोनॉमी के बारे में तो जो वर्ण सिस्टम था अभी भी कंटिन्यू था और वो वैसे ही रिजिड रहा। और यहाँ पर क्या है, अब ब्राह्मण को जो है लैंड ग्रांट क्या है देना इन्होंने शुरू कर दिया था। वोमेन की जो पोजीशन थी वो अच्छी नहीं थी, क्योंकि हमें जो है कुछ चीज़ों के बारे में पता चलता है, जैसे कि यहाँ पर क्या है विडो रीमैरिज को इन्होंने बंद कर दिया था, जो स्वयंवर वाली जो फिलॉसफी थी उसको इन्होंने बंद कर दिया। स्वयंवर में क्या होता है कि लड़की को अपना वर चुनने का हक होता है, वो अपनी मर्जी से जो है डिसाइड करके अपना पति चुनती है, लेकिन यहाँ पर ये चीज़ ख़त्म कर दी थी। और साथ ही इस टाइम पे जो है ये सती प्रथा थी, ये काफ़ी प्रेवलेंट हो गई थी। और साथ ही जो है फर्स्ट टाइम जो ये दहेज प्रथा होती है यहाँ से शुरू हुई है। तो डाउरी प्रैक्टिस जो है इसी काल से जो है शुरू हुई है। और हमें पता चलता है कि HARSHVARDHAN के काल में जो है ट्रेड काफ़ी कम हो गया था, क्योंकि इस टाइम के जो सिक्के हैं बहुत कम देखने को मिले हैं। और साथ ही जिस तरीके की पुराने जो काल थे वहाँ पर हमें मर्चेंट गिल्ड वगैरह देख देखने को मिलती थी, व्यापारियों के संघ देखने को मिलते थे। अब यहाँ पर इस टाइम पे कोई भी ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला। बात करूँ इनके सोर्सेज ऑफ स्टडी, मतलब हमें पता कहाँ से चलता है इस HARSHVARDHAN के बारे में, तो उन कुछ किताबें हैं। सबसे पहली है Banabhatta के द्वारा लिखी गई कौन सी, Harshacharit. तो ये क्या है, बायोग्राफी है HARSHVARDHAN की। Banabhatta कौन थे, हर्ष के कोर्ट पोइट थे। और Banabhatta ने एक किताब और लिखी थी, उसको भी याद रखिएगा, वो है कादम्बरी। ये जो है लिटरेचर से डील करती है। और साथ ही Hieun Tsang के द्वारा लिखी गई कि कई किताबों से भी हमें पता इस काल के बारे में चलता है। और HARSHVARDHAN खुद एक क्या थे, पोइट थे और खुद एक राइटर भी थे। उन्होंने कई किताबें लिखी, जैसे कि रत्नावली लिखी उन्होंने, नागानंद लिखी, प्रियदर्शिका लिखी। तो ये उनके फेमस जो है ड्रामा है HARSHVARDHAN के। बात करूँ कुछ इंस्क्रिप्शन हमें मिले हैं जिससे हमें इस काल के बारे में पता चलता है, तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहला है मधुबन कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन, दूसरा है Banskhera inscription और तीसरा है सोनीपत इंस्क्रिप्शन। तो इसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो है Banskhera inscription, क्योंकि इस इंस्क्रिप्शन में जो है हर्ष ने खुद साइन किए हुए थे। अब देख लेते हैं Hieun Tsang के बारे में। तो Hieun Tsang क्या थे, चाइनीज बुद्धिस्ट थे और ये चाइना से आए। 29 ईयर की एज में जो है इन्होंने इंडिया में एंट्री ली। तो उस टाइम जो पीरियड था वो था 629 एडी के अंदर ये इंडिया आ गए थे। और ये आए कहाँ थे, वाया सेंट्रल एशिया होते हुए इंडिया आए थे। उसके बाद इन्होंने NALANDA में जो है अपनी पढ़ाई की और जो बुद्धिस्ट लिटरेचर जितना भी था उसको कलेक्ट किया, सभी को सभी को अच्छे तरीके से स्टडी किया और 643 एडी में जो है ये इंडिया से चले गए। तो इन्होंने जो आठ साल हैं वो हर्ष के साथ बिताए और ये हर्ष के जो हैं बहुत ही अच्छे फ्रेंड और एज अ गुरु की तरह रहते थे। हर्ष इनको अपना गुरु मानते थे।
और इन्होंने जो है सिक्स हंड्रेड महायान और हीनायन की जो बुक्स हैं अपने साथ लेके ये वापस गए और साथ ही जो है सेवन स्टैचूज़ ऑफ बुद्धा को भी ये अपने साथ लेके गए। और चाइना जब गए तो इन्होंने जो है संस्कृत लैंग्वेज में जो ये किताबें लेके सारी गए थे इनको कन्वर्ट किया चाइनीज़ में। तो इनको बोला जाता है कि इस चीज़ के लिए जो है ट्वेंटी ईयर्स और लगे हैं। और बात करूँ Hieun Tsang की इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में तो एक है सी यू की। तो सी यू की में क्या है, जो ये Hieun Tsang है इनकी जो ये ट्रैवल स्टोरी जितनी भी यात्राएं की इन्होंने उसके बारे में जो हमें पता चलता है वो सी यू की से पता चलता है। और जो बायोग्राफी है Hieun Tsang की जो कि इनके स्टूडेंट के द्वारा लिखी गई है उसका नाम है हुई ली। बात करूं NALANDA यूनिवर्सिटी की जो कि कुमार गुप्त ने बनाई थी, मैंने आपको पहले समझाया था, पहले बताया था कुमार गुप्त के टाइम पे कि NALANDA यूनिवर्सिटी की जो फाउंडेशन थी इन्होंने रखी थी। और ये जो यूनिवर्सिटी है ये कहाँ है, पटना के पास है, बिहार में। तो NALANDA जो वर्ड है उसका मतलब है गिवर ऑफ नॉलेज। और हर्ष ने जो है इस यूनिवर्सिटी को क्या है अपना पूरा पूरा सपोर्ट दिया। और जो भी यहाँ पर जो ये प्रोफेसर होते हैं इन्हें क्या बोला जाता है, पंडित बोला जाता है, जो कि वहाँ पर एज अ टीचर काम करते हैं NALANDA यूनिवर्सिटी में। तो Dharmapala और शीलभद्र जो हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रोफेसर हैं इस यूनिवर्सिटी के। और ये जो यूनिवर्सिटी है मेनली जो है महायान बुद्धिज़्म को जो है फॉलो करती है, लेकिन यहाँ पर क्या है वेद, हिनायन और जो हिंदू फिलोसफीज़ हैं उनको भी पढ़ाया जाता है। और साथ ही ग्रामर, एस्ट्रोलॉजी, आर्ट, मेडिसिन, इन सभी चीज़ों को भी यहाँ पढ़ाया जाता है। ये टोटली जो यूनिवर्सिटी है क्या है, एक रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी है। तो हर पूरी दुनिया से जो है यहाँ पर जो है स्टूडेंट पढ़ने आते थे। और बोला जाता है कि जो इसका एंट्रेंस टेस्ट था वो बहुत ही टफ होता था। सौ में से सिर्फ थर्टी परसेंट जो लोग हैं इसके एंट्रेंस को क्लियर कर पाते थे। और सिक्स फिफ्थ से सिक्स सेंचुरी के बीच में टिल बारह सौ एडी तक जो है इस यूनिवर्सिटी ने जो है काम किया। और उसके बाद क्या हुआ, Bakhtiyar Khilji आए, उन्होंने क्या है यहाँ पर जो है इस यूनिवर्सिटी में जो आग लगा दी थी। बोला जाता है कि इसकी आग इतनी भयानक थी कि जो किताबें थी वो दो महीने तक जो है जलती रही थी। और Bakhtiyar Khilji के बारे में बात करूँ तो इन्होंने क्या है VIKRAMSHILA यूनिवर्सिटी को भी इन्होंने ही डिस्ट्रॉय किया था। तो VIKRAMSHILA कहाँ है, बिहार में ही है। ये भी एक क्या है बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी थी, पर इसको बनाया किसने था, Dharmapala ने। ये याद रखना है, उन्होंने एट्थ सेंचुरी के जो एंड में इसको बनाया था, सेवन नाइन्टी एडी में इसका निर्माण किया गया था। और Dharmapala क्या थे, PALA dynasty के रूलर थे जो कि बंगाल में रूल करती है। जैसे कि मैंने बताया जब हर्ष की डेथ हुई थी तो धीरे धीरे क्या था, इनका जो एम्पायर था वो पूरा ख़त्म हो गया था। और उसके बाद मैंने एक और चीज़ बताई थी कि जो कन्नौज थी, कन्नौज की इम्पोर्टेंस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। तो अब क्या है, कन्नौज को लेके लड़ाइयाँ शुरू होगी। तो कन्नौज को लेके कौन कौन सी लड़ाइयाँ शुरू हुई, किस किस के बीच में हुई, तो वो इम्पोर्टेंट है। पहले हैं राष्ट्रकूट, पाल और Gurjar Pratihar.
इन तीनों के बीच में जो है बहुत लड़ाइयाँ हुई। नियर अबाउट 200 साल तक ये आपस में जो है लड़ते रहे। तो इस इवेंट को बोला जाता है TRIPARTITE STRUGGLE. तो हर्षा की डेथ के बाद जो है ये शुरू होता है और इसकी वजह से क्या है, जो पूरा नॉर्थ इंडिया है पूरे 200 सालों तक जो है डी स्टेबलाइज्ड रहा इनकी लड़ाइयों की वजह से। तो मैंने बताया पाल कहाँ थे, बंगाल में थे, और जो राष्ट्रकूट थे ये कहाँ थे, दक्कन में थे। इनकी कैपिटल क्या थी, मान्यखेत, जो कि कर्नाटका वाले एरिया में लोकेटेड थी। और जो Gurjar Pratihar थे ये मालवा और गुजरात में रूल करते थे। ये क्या थे, जो हर्ष थे उसके ही फ्यूडेटरी या सामंत थे। तो इन तीनों के बीच में लगातार लड़ाइयाँ रही और फाइनली जो है इसमें इन लड़ाइयों में जो विनर हुआ वो थे प्रतिहार्स। लेकिन अब विनर होने का फ़ायदा क्या था, इतनी लड़ाई लड़ने के बाद जो है ये काफ़ी कमज़ोर हो चुके थे इस स्ट्रगल के बाद। तो ये था TRIPARTITE STRUGGLE के बारे में। तो इसी के साथ मैं लेक्चर को एंड करता हूँ। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या हमें Facebook पे भी पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।